जय हिंद दोस्तों। So finally the wait is over और आप लोगों की कंटिन्यूअस मैसेजेस आ रहे थे कि जल्दी से NCERT की सीरीज़ को स्टार्ट किया जाना चाहिए। और यहाँ पे हम लोग NCERT के सीरीज़ को स्टार्ट तो कर ही रहे हैं, इसके साथ साथ सारे PYQs करेंगे साथ में, ताकि पता चल सके कि वाकई NCERT relevant है या नहीं। देखिए, हाल के सालों में कुछ लोग क्लेम कर रहे हैं कि NCERT is no more useful, लेकिन ऐसा नहीं है। अभी हम मैं आपको शो कर दूंगा, कुछ ऐसे क्वेश्चन सिविल सर्विसेज में हर साल आ रहे हैं सिक्स्थ, सेवन्थ और एट्थ की NCERT से, जो सिर्फ इसी बुक्स में है, खास करके कीवर्ड्स को लेके। जैसे आपका अराघट्टा वाला सवाल हाल ही में पूछा गया एक दो सालों पहले, इसी तरह के दो तीन सवाल हर साल निकलते ही रहते हैं इस बुक से, तो काफ़ी ज़्यादा उपयोगिता है। इसके अलावा आप किसी भी स्टेज में हो, अगर आप बिगिनर्स हो तो भी ये वीडियो आपके लिए हेल्पफुल रहेगी, या फिर अगर आपने ऑलरेडी पढ़ाई कर ली है बट आपको रिवीजन चाहिए तो ये रिवीजन के लिए बूस्ट रहेगा। और हमारा हमारी जो स्ट्रेटजी होगी वो क्या होगी, जैसे हंस के बारे में कहा जाता है कि अगर आप उन्हें दूध और पानी मिला करके दें तो वो सिर्फ दूध पे लेती है और पानी छोड़ देती है, वैसे ही हम लोग इस बुक के साथ करेंगे। यहाँ पे जो काम की चीज़ें हैं वो हम लोग लेंगे और ना कि वैसे भी अगर मैं आपको बताऊँ तो इसमें बहुत सारी ऐसी बातें हैं जो ऑलरेडी हमें पता होंगी, तो वो हम जल्दी से फास्ट करके पढ़ लेंगे। सो स्टार्ट करते हैं फिर फर्स्ट चैप्टर से ही। सो आइए सिक्स क्लास की जो NCERT है हिस्ट्री की देखते हैं, उसमें से क्या क्या हमारे पास कंटेंट है। तो हमारे पास यहाँ पे टोटल ट्वेल्व चैप्टर हैं, आप देख सकते हैं, जिसमें से पहला चैप्टर है what, where, how and when, यानी कब, क्या, कैसे। और दूसरा कहा जा रहा है अर्लीस्ट पीपल के पदचिन्हों में हम लोग चलेंगे ट्रेल में। तीसरा कहा जा रहा है कि गैदरिंग टू ग्रोइंग फूड, किस तरह से जो ईयरली पीरियड के लोग थे वो गैदरिंग करते थे, उसके बाद उन्होंने फूड को ग्रो करना स्टार्ट किया। ईयरलीस्ट सिटीज़ के बारे में समझेंगे, पुराने शहरों के बारे में, और हर एक चैप्टर यहाँ पे इंपॉर्टेंट है। बरियल्स हमें क्या बताते हैं, और इसके अलावा किंगडम, किंग, राजाओं के बारे में, ईयरली रिपब्लिक के बारे में देखिए हाल ही में क्वेश्चन भी पूछा गया सीडीएस में आपके, बहुत सारे क्वेश्चन यहाँ से आते हैं। न्यू क्वेश्चन और आइडियाज देखेंगे, अशोका के बारे में समझेंगे जिसने युद्ध की नीति को त्याग दिया। इसके बाद वाइटल विलेजेस, यानी जो वाइटल विलेजेस थे, उसके अलावा जो टाउन थ्राइव कर रही थी, विकसित हो रही थी, उन जगहों के बारे में समझेंगे। ट्रेडर्स यानी व्यापारी, किंग, पिलग्रिम्स पर भी देखेंगे। और इसके बाद आएगा हमारा इलेवेंथ चैप्टर जिसमें न्यू एम्पायर्स और किंगडम की बात की जा रही है, और ट्वेल्थ चैप्टर में बिल्डिंग, पेंटिंग एंड बुक। तो ये बहुत ही बेसिक बुक है, हम लोग बहुत जल्दी से खत्म कर लेंगे और उसके बाद PYQs करेंगे इस, इस बुक से आए हुए। सो देखिए हमारा फर्स्ट चैप्टर है, ये बेस बनाने के लिए आपको बस स्टोरी के जैसा सुनते जाना है। यहाँ पे आपको कुछ भी याद रखने के लिए नहीं मिलेगा इन चैप्टर्स में, बट जैसे ही अगर कोई इंपॉर्टेंट पॉइंटर आएगा तो उस पर हम लोग ज़्यादा फोकस करेंगे। अभी बस आपको कहानी की तरह समझते जाना है ताकि एक कनेक्ट बन जाए, ताकि आप उन चीज़ों को, सारे जो हिस्ट्री के कंसेप्ट होते हैं वो एक दूसरे से कनेक्टेड होते हैं, तो ये कनेक्शन बिल्ड करने के लिए इन चैप्टर्स को दिया गया। तो सबसे पहली चीज़ यही है, what, where, how and when, यानी कब, क्या, कैसे। तो इतिहास के बारे में ये जो सबसे प्रचलित बात है कि इतिहास हमें पास्ट बताता है, और बीती हुई बातों को बहुत लोग क्लेम करते हैं कि इन्हें पढ़ के क्या करना है, लेकिन आपने सुना होगा कि पास्ट जो होता है वही हमें सिखाता है कि हम आगे चल के उन गलतियों से सीखें और आगे बढ़ें, तो इसलिए हिस्ट्री को समझना ज़रूरी है। तो यहाँ पे देखिए क्या बताया जा रहा है। सबसे पहली चीज़ तो यही कि वन हंड्रेड ईयर्स अगो अगर न्यूज़पेपर में पढ़ा जाए तो आश्चर्य होता है कि सौ सालों पहले या हज़ार सालों पहले किस तरह की सिचुएशन रही होगी। और यहाँ से देखिए इंपॉर्टेंट पॉइंटर स्टार्ट होते हैं आपके कि लोग रहते कहाँ थे। तो सबसे पहली चीज़ आपको एक दो जगह यहाँ पे मैप में लोकेट किया गया। कहते हैं कि हिस्ट्री और ज्योग्राफी साथ चलती है। अगर आप ज्योग्राफी के इंपॉर्टेंट लोकेशन को समझते हैं तो आप हिस्ट्री के भी महत्व को समझेंगे। जैसे अगर मैं बात करूँ इंडस वैली सिविलाइजेशन की, तो आपके माइंड में क्या आता है, इंडस रिवर की। हाँ, इंडस रिवर के बगल में जो सिविलाइजेशन फ्लरिश हुई होगी वो इंडस रिवर की सिविलाइजेशन कहलाएगी, इंडस वैली की सिविलाइजेशन कहलाएगी। उसी तरह से मेसोपोटामियन, तो आपको माइंड में आना चाहिए कि कौन कौन सी उस जगह पर रिवर्स थी। तो इस तरह से चीज़ें जब आप कनेक्ट करके चलेंगे तो क्वेश्चंस करने में काफ़ी आसानी होगी। तो यहाँ पे देखिए सबसे पहले क्या बताया जा रहा है, people have lived along the banks of this river for several hundred thousand years. यानी बताया जा रहा है कि जो नर्मदा नदी है, नर्मदा नदी जो मध्य प्रदेश से होकर गुजरात में गुजरती है, इन नदी के जो बगल में, इन रिवर वैलीज में लोग सैकड़ों हजारों साल से रह रहे हैं। और some of the earliest people skilled gatherer होते थे। यानी गैदरर का मतलब क्या होता है अच्छे से समझिए, गैदर का मतलब होता है इकट्ठा करना, यानी वैसे लोग जो भोजन इकट्ठा करके अपना जीवन निर्वाह करते थे। ये बेसिक टर्म्स है, I know अब बहुत लोगों को पता होगा, बट इन चीज़ों को क्लैरिटी करने के बाद ही हम लोग आगे बढ़ेंगे। और वास्ट वेल्थ ऑफ प्लांट के बारे में ये समझते थे सराउंडिंग फॉरेस्ट के, और रूट्स वगैरह, कंदमूल वगैरह प्रोड्यूस कर, अपने फूड फूड को प्रोड्यूस करने के लिए जमा करते थे। अब इन्हें क्या कहा जाता था, इन्हें कहा जाता था गैदरर्स, और ये एनिमल्स भी हंट करते थे। ऑफकोर्स ये सबसे पहले जो फर्स्ट ह्यूमन की इवोल्यूशन हुई उस टाइम की बात की जा रही है। उसके बाद तो हम लोग देखेंगे कि एग्रीकल्चर और बाकी चीज़ें भी यहाँ पे स्टार्ट होने लगी। सो, पहला रीज़न हमने देखा नर्मदा वैली के पास, यहाँ पे गैदरर्स रहते थे। दूसरा रीज़न आपको समझना है किरतार और सुलेमान रेंज वाला। देखिए ये जो रेंजेस है आप देख सकते हैं पाकिस्तान अफगानिस्तान के बीच में है, और यहाँ पे माना जाता है कि काफ़ी हजारों साल पहले, आठ हज़ार साल से भी पहले वीट और बार्ले जैसे क्रॉप ग्रो किए गए। तो आपको अगर ऐसे क्वेश्चन बने कि बताइए आठ हज़ार साल पहले लगभग किन रेंजेस में ग्रो किए गए फसलें, तो आपको ध्यान रखना है सुलेमान और सुलेमान और किरतार रेंजेस में। और इसी तरह से एक और जगह की बात की जा रही है गारो हिल्स की। तो आज के डेट में हमें पता है गारो खासी जयंतिया हिल्स कहाँ है बताइए, ये आपको पता होना चाहिए, इंपॉर्टेंट है, मेघालय में। ना आप कमेंट बॉक्स में ये बताइए कि गारो खासी और जयंतिया में से किस हिल में चेरापूंजी और मासिनराम जैसे जगह हैं जो कि अपने सबसे ज़्यादा बारिश के कारण वर्ल्ड वाइड रिकॉर्ड है, ठीक है, ये आप बताइए। और गारो हिल्स में देखिए, गारो हिल्स जो कि विंध्या के ईस्टर्न साइड में है, इस वो उसमें सबसे पहली जो जगह थी गारो हिल्स, वहीं पे सबसे पहली बार हमें देखने को मिला राइस कल्टीवेशन। वेरी इंपॉर्टेंट, फिर से समझिए कि पहली बार हमें राइस कल्टीवेशन किन एरियाज में देखने को मिला, तो गारो हिल्स में, जो कि विंध्या के ईस्टर्न, विंध्या के ईस्टर्न में आप कह सकते हैं। इसके बाद देखिए इंडस रिवर के बारे में बताया जा रहा है। ऑफकोर्स अभी हम लोग डिटेल में चीज़ें कवर करेंगे। बहुत सालों पहले, लगभग पाँच हज़ार साल पहले यहाँ पे सभ्यताएं देखने को मिली, अर्लीस्ट सिटी फ्लरिश की, विकसित हुई, और किस तरह से व्यापार किया उन्होंने, जीवन यापन किया, इन चीज़ों के बारे में हम लोग समझेंगे। इसी तरह से गंगा के बारे में देखिए, गंगा रिवर वैलीज के बारे में क्या बताया जाता है कि गंगा रिवर वैलीज के बारे में ये बताया जाता है कि इंपॉर्टेंट यहाँ पे किंगडम और डायनेस्टीज देखने को मिली। जैसे अगर आप मगध को ही देखें तो मगध काफ़ी एंशियंट सिटी है और यहाँ पे लार्ज किंगडम देखने को मिलता। जैसे अगर मैं आपको बताऊं तो उदयन जो राजा था, उदयन किंग, उसने गंगा और सोन नदियों के तट पे पाटलिपुत्र शहर की स्थापना की। ये one of the earliest city था और यहीं से किंगडम की इवोल्यूशन देखने को मिली। अभी हम लोग महाजन पद के बारे में पढ़ेंगे, काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं इनसे, ऑफकोर्स हम लोग क्वेश्चन भी करेंगे, बट अभी ये बेसिक लेक्चर है। महाजन पद में हम लोग पढ़ेंगे कि किस तरह से मगध और बाकी एरियाज यहाँ पे किंगडम को ऑक्यूपाई करते गए और आ, किस तरह से पावर को कंसंट्रेट करते गए। अब सबसे इंपॉर्टेंट इस चैप्टर के जो सबसे इंपॉर्टेंट कंपोनेंट है वो है नेम्स ऑफ द लैंड, यानी जगहों के नाम किस तरह से रखे जाते थे। जैसे अगर हम लोग अपने प्यारे भारत देश की ही बात करें तो दो नाम हमें देखने को मिलते हैं, पहला इंडिया और दूसरा भारत, राइट। आप ये बताइए कि हमारे कॉन्स्टिट्यूशन का आर्टिकल वन क्या कहता है, याद है आपको? इंडिया दैट इज भारत. क्या आपको कहना है India that is Bharat shall be a union of states, यानी इंडिया जो कि भारत है राज्यों का एक संघ होगा। ना दो नाम यहाँ पे क्यों यूज किए गए ये समझना हमें बहुत ज़रूरी है, और ये नाम आए कहाँ से। तो हमें पता है कि जो इंडिया वर्ड है ये इंडस रिवर से आया। इंडस रिवर जिसे सिंधु रिवर कहते हैं संस्कृत में, इंड ग्रीक लोग जब आए तो उन्होंने इन सिंधु को इंडस कहा और उसके बाद ये नाम इंडिया के नाम से जाना जाने लगा, राइट। और भारत जो नाम है वो माना जाता है भरत किंग के भरत किंग के ऊपर पड़ा। अभी हम लोग समझते हैं भरत किंग और क्या क्या यहाँ पे बातें थी, क्योंकि ये क्वेश्चन अभी हाल ही में पूछा गया वो दसराज युद्ध के बारे में, उसी से ये नाम एसोसिएटेड है। सो आइए ब्रीफ में बैटल ऑफ टेन किंग को समझ लेते हैं, क्योंकि अभी जो सीडीएस का एग्जाम हुआ उसमें एक क्वेश्चन आया बैटल ऑफ टेन किंग के ऊपर, बहुत ही मजेदार है। देखिए, और ऋग्वेद के सेवेंथ मंडल में देखने को मिलता है और माना जाता है कि दस राजाओं ने मिलकर एक राजा पर अटैक किया और ये युद्ध हुआ क्यों, उसके पीछे के रीजन को भी हम लोग समझेंगे। तो सबसे पहली बात डेट, क्योंकि आप कभी भी कोई युद्ध पढ़ें, कोई भी आप वॉर पढ़ें, तो वहाँ पर आपको डेट की एक ब्रीफ अंडरस्टैंडिंग होनी चाहिए। जैसे अगर आप बात करें फिफ्टीन ट्वेंटी सिक्स में फर्स्ट फर्स्ट यहाँ पे पानीपत का वॉर हुआ, उसके बाद फिफ्टीन फिफ्टी सिक्स, फिफ्टीन सेवेंटी सिक्स, इस तरह से डेट को कनेक्ट करके अभी हम लोग चलेंगे भी जब मेडिवल हिस्ट्री में पहुंचेंगे तो ऑफकोर्स। तो यहाँ पे डेट कोई फिक्स्ड नहीं है, अब माना जाता है कि काफ़ी, क्योंकि देखिए इतनी जब पुरानी बातें, जितनी पुरानी बात होगी उतना ही यहाँ पे कन्फर्म कन्फर्मिटी का लेवल घटता जाएगा, क्योंकि सोर्सेज उतने ज़्यादा घटते जाएंगे, क्योंकि हमें पता करने के लिए जो सोर्सेज चाहिए वो उतने ही ज़्यादा इनएक्यूरेट होते जाएंगे। तो ये माना जाता है कि सत्रह सौ से लेकर एक हज़ार बीसी काफ़ी पहले का टाइम आप देख सकते हैं, लगभग आप तीन साढ़े तीन हज़ार साल पहले कह सकते हैं। और ये हुआ कहाँ पे, यही आपसे पूछा गया था। तो ध्यान रखिए पंजाब में परुष्णी नदी, देखिए हर रिवर के, हर वैदिक रिवर के प्राचीन नाम है, वो मैं आपको याद करवा दूंगा। अभी फिलहाल आपको फोकस करना है जो मैं बता रहा हूँ उस पर।
देखिए रावी रिवर जिसका नाम परुष्णी है, उस रिवर के तट पर यह युद्ध लड़ा गया। ठीक है, दस राजन युद्ध था, इसमें जीते कौन? तो भरता विक्ट्री जीती और यहीं से माना जाता है कि ये जो क्लेन है वो आगे चल के भारत देश का नाम यहाँ से पढ़ने में मदद किया। ठीक है, भरता क्लेन के बेसिस पर। टेरिटोरियल चेंजेस तो ये हुए कि ऋग्वैदिक ट्राइब को कंकर्ड कर लिया गया सुदास के द्वारा। सो देखिए यही सवाल अभी आपके C D S two twenty twenty two में आया, पूछा जा रहा था कि किस रिवर के बैंक पे बैटल ऑफ टेन किंग हुआ। देख रहे तो इस तरह से हमें कनेक्ट करके चीज़ों को चलना है। तो यहाँ पे मैं आपको NCERT पढ़ाऊंगा, बट ऐसा नहीं है कि जो टॉपिक इंपॉर्टेंट है वो मैं स्किप करूँ, वो मैं साथ के साथ Previous Year Question के थ्रू करवाता चलूँगा। तो इसका करेक्ट आंसर क्या है? परुष्णी। परुष्णी रिवर को ही आज के डेट में किस रिवर के नाम से आइडेंटिफाई किया गया है? रावी रिवर के नाम से। ठीक है, तो इसका करेक्ट आंसर ऑप्शन सी। तो ये आप देख रहे हैं कि NCERTs में भी कोई बात लिखी गई है तो अगर वो क्वेश्चन सॉल्व करवाने में हेल्पफुल नहीं है, जैसे अगर मैं आपको एग्जांपल देके समझाता हूँ, यहाँ पे देखिए the name Bharata was used for a group of people who lived in the north west, right. North west में रहने वाले एक ग्रुप ऑफ पीपल को भारता कहा जाता था, ठीक है। And who are mention in the Rigveda, और इनका जिक्र ऋग्वेद में भी देखने को मिलता है, जो कि अर्लीस्ट कॉम्पोजिशन है ऑफकोर्स संस्कृत की काफ़ी हज़ारों साल पहले, बाद में इसे देश के लिए प्रयोग किया जाने लगा। लेकिन क्या इस पर्टिकुलर, अ, रेफरेंस के बेसिस पे जो C D S two twenty twenty two में जो क्वेश्चन आया आपसे रिवर के बारे में पूछा गया था, वो सॉल्व हो रहा है? नहीं हो रहा। ये बेसिक NCERT है, इसलिए इतने फैक्ट को नहीं, अ, यहाँ पे दिया गया। लेकिन हम तो अपने एग्जाम परस्पेक्टिव से पढ़ेंगे ना, तो इसलिए ये चीज़ें कनेक्ट करना जरूरी होती है और यहीं पे मेंटोर की जरूरत होती है जो आपको बता सके कि हाँ इस पर्टिकुलर पॉइंट में भी क्वेश्चन बना है और लेकिन ये क्वेश्चन यहाँ पे ये जो पॉइंट है यहाँ पे मिसिंग है। तो मैं आपको रिकमेंड करता हूँ अगर आप हार्ड कॉपीज़ में पढ़ते हैं तो ये जो साइड में मार्जिन्स होते हैं यहाँ पे आप जरूर एडिशनल पॉइंट को और PYQs को इंक्लूड करिए। काफ़ी सारे पॉइंट्स ऐसे होंगे जो इस बुक में नहीं होंगे, किसी और बुक में होंगे, तो इसके लिए कितनी बुक्स को पढ़ें, इसलिए एक ही बुक पढ़िए, लेकिन जो मिसिंग पॉइंट्स है वो मार्जिन्स में लिखते चलिए। बहुत ही बेस्ट आपका नोट्स और बहुत ही बेस्ट आपकी तैयारी होगी। यही सही तरीका है पढ़ाई करने का, बहुत ज़्यादा बुक्स एक्यूमुलेट करने का कोई फ़ायदा नहीं होता। ना बात करते हैं मैन्यूस्क्रिप्ट की। देखिए मैन्यूस्क्रिप्ट क्या होता है, पहले स्टार्टिंग में जब लिखना प्रारंभ नहीं हुआ, पेजेस वगैरह नहीं थे, तो पाम लिप में लिखा जाता था और इसे ही मैन्यूस्क्रिप्ट कहते हैं, राइट। मेनू का मतलब हैंड होता है, हैंड से लिखे जाने वाले मैन्यूस्क्रिप्ट आप यहाँ पे पढ़ सकते हैं। इस तरह से टी, अ, ट्री के ज-, जो पेड़ के छाल होते हैं वहाँ पे भी लिखा जाता था और ये मैन्यूस्क्रिप्ट कहलाता है। तो ये सब तो ब्रीफ बातें हैं, थोड़ा बहुत आपको आइडिया होना चाहिए। ऐसे एग्जाम में डायरेक्टली नहीं पूछेंगे, बट ये आइडियाज होने से आप जब आगे के बुक्स पढ़ेंगे हायर क्लासेस के, तो वहाँ पे डायरेक्टली लिखा हुआ होगा कि ये मैन्यूस्क्रिप्ट में मिलता है, या आपसे पूछेंगे कि बताइए अर्थशास्त्र के जो मैन्यूस्क्रिप्ट हैं वो किन्होंने ढूंढे, तो इस तरह के जब क्वेश्चंस आएंगे तो वहाँ पे ये आपको समझने में सहूलियत प्रदान करेगा। नाउ सेकेंड बात करते हैं इंस्क्रिप्शन की।
इंस्क्रिप्शन। इंस्क्रिप्शन को हिंदी में क्या बोलते हैं? अभिलेख कहते हैं, राइट, अभिलेख। तो इंस्क्रिप्शन का जब भी नाम आता है हमारे माइंड में क्या आता है? अशोक का, क्योंकि सबसे ज़्यादा इंस्क्रिप्शन अशोक के द्वारा ही लिखे गए। इंस्क्रिप्शन लिखा किस में जाता था? तो लिखा जाता था जनरली हार्ड मटेरियल वगैरह में, जैसे पत्थर वगैरह में। इसके पीछे की वजह क्या रही होगी, देखिए आपसे पूछा भी जाता है, ओके। तो ये ब्रेन स्टॉर्मिंग के लिए जो क्वेश्चंस देते हैं ना एनसीईआरटी, बहुत ही अच्छा होता है। तो इसके पीछे का रीजन ऑफ कोर्स ये रहा होगा ताकि अभी जैसे अशोक के ढाई तीन हज़ार साल बाद में भी हम लोग इन चीज़ों को पढ़ पा रहे हैं, तो इसके पीछे का रीज़न है ये हार्ड सरफेस, क्योंकि अगर ये पेरिसेबल मटेरियल में लिखा जाता तो कब का खत्म हो गया रहता। और देखिए अशोक के अभिलेख से एक सवाल हर एग्जाम में आना पक्के हैं, तो ऑफ कोर्स उसे हम लोग कवर करेंगे ही, और ऑलरेडी मैंने बहुत बार कवर भी किया है। तो जब पी वाई क्यू जब भी आते थे मैं पूरे के पूरे उसे रिवाइज करवा देता था। फिलहाल आप समझिए, तो अभिलेख में जो ये जो वर्ड्स लिखे जाते हैं जो हमारी समझ से ऊपर हैं, वो किस भाषा में हैं, उन्हें डिकोड कैसे किया जाए, इन चीज़ों के लिए जो वर्ड यूज होती है वो है डिसाइफर। डिसाइफर का मतलब होता है डिकोड करना किसी ऐसे लैंग्वेज में लिखी हिस्टोरिकल चीज़ों को जिसे पढ़ना आम, क्योंकि ये आम लैंग्वेज है नहीं, तो इसलिए इसे डिसाइफर किया जाता है। जैसे अगर मैं अशोक की ही बात करूं तो अशोक के अभिलेख क्या 1837 से पहले पढ़े जाते थे? नहीं। 1837 में पहली बार, अ, जेम्स प्रिंसेप आए, उन्होंने कहा कि नहीं मैं तो इसे पढ़ सकता हूं। उन्होंने इसे क्या कर दिया बताइए? डिसाइफर किया, डिकोड किया। किससे डिकोड किया? अशोक के अभिलेखों को। अब ये पॉइंट आपको नोट करना है। देखिए आप कॉपी और नोटबुक लेकर के आपको बैठना है और एक्स्ट्रा इन्फो ही नोट करने हैं। जैसे अभी वो रिवर वाला जो मैंने बताया, उसके बाद ये पॉइंट अक्सर ही एग्जाम में पूछे जाते हैं बहुत बार, और ये ईयर भी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। कब? 1837, क्योंकि ये तो लैंडमार्क इवेंट हो गई ना, क्योंकि इससे पहले जो चीज़ें नहीं पढ़ी जा रही थी, अगर उस पर पढ़ा क्या, उस पर पढ़ा गया, उस पर स्टडी की गई, और नाउ हमारे पास बहुत सारी चीज़ें खुल के आई कि अशोक ने कलिंग का वॉर कैसे लड़ा, किस तरह की नीतियाँ रहती होंगी, ये चीज़ें ही इंपॉर्टेंट होती हैं। एक और टर्म समझ लीजिए, ये आपके इंग्लिश के पर्सपेक्टिव से भी इंपॉर्टेंट है। आर्कियोलॉजिस्ट का क्या मतलब होता है आपको पता भी होगा। आर्कियो का मतलब पास्ट और लॉजी का मतलब होता है स्टडी, यानी जो पास्ट में चीज़ें हैं, जो पास्ट में चीज़ें हुई हैं, उन चीज़ों की स्टडी, उन ऑब्जेक्ट की स्टडी क्या कहलाती है? आर्कियोलॉजिस्ट। आगे बढ़ते हैं, अब ना डेट्स की बात करते हैं। देखिए ऑफ कोर्स फर्स्ट चैप्टर है हमारे सिक्स NCERT का, चीज़ें बेसिक रहेंगी, बट सेवन्थ और एट्थ क्लास जब हम लोग देखेंगे कि बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट पॉइंट्स आते हैं और बहुत एग्जाम्स के पर्सपेक्टिव से कितने सारे क्वेश्चंस भी आते हैं। अब फिलहाल देखिए डेट्स का क्या मतलब है, तो डेट्स हमें पता है कि हम लोग ईयर लिखते हैं, बी सी ई लिखते हैं, इनका मतलब तो आपको पता ही होगा, और ये जीरो यानी जब यहाँ पे जीसस क्राइस्ट बोर्न हुए उससे पहले वाला time period before Christ era कहलाता है और इसके बाद वाला एनो डोमिनी कहलाता है, राइट। तो ये चीज़ें बीसी और एडी के बारे में आपको पता होगा। जैसे अगर मैं आपसे कहूँ कि अशोक ने कलिंग का वॉर कब लड़ा, और अगर ये क्वेश्चन मान लीजिए आता है तो ऑप्शंस कैसे रहते हैं, 261 एडी, 261 बीसीई, 263 बीसी, इस तरह के आते हैं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा 261 बीसीई। अब इसका मतलब आप क्या समझ रहे हैं कि यहाँ पे जीसस क्राइस्ट से भी 261 साल पहले की बात हो रही है। जैसे अगर मैं आपको कहूँ कि Gautam, when was Gautam Buddha born, यानी गौतम बुद्ध का, गौतम बुद्ध की जन्म कब हुई, तो 563 एडी, एडी क्या नहीं, बीसीई।
राइट, यानी क्राइस्ट से भी 563 इयर्स अगो। तो इस चीज़ का मतलब आप बखूबी समझते हैं और ये चीज़ें कंफ्यूज करने के लिए देखिए एग्जाम में दी जाती है, तो आपको बहुत ही अच्छे से समझना है कि ये काफ़ी, अ, टाइम पहले की बात होगी, क्योंकि ये क्राइस्ट से भी पहले की बात है। सो नाउ ये चैप्टर होता है ख़त्म। आइए हम लोग एक्सरसाइज के क्वेश्चन करते हैं ताकि रिकॉल हो जाए चीज़ें। तो नर्मदा वैली, सबसे पहले हमने देखा कि नर्मदा वैली में क्या देखने को मिला, hunters and gatherers, right, hunters and gatherers देखने को मिले और जो फूड गैदर करते थे, राइट, तो यहाँ पे नर्मदा वैली बी के साथ मैच होगा। दूसरा देखिए मगध, मगध में हमने देखा मगध साम्राज्य, सबसे पहला हमारे माइंड में आता मगध साम्राज्य के बारे में, जो कि ये फर्स्ट बिग किंगडम था। तीसरा देखिए गारो हिल्स, गारो हिल्स में मैंने आपको क्या बताया, सो गारो हिल्स में हमने देखा था सबसे पहले चावल और बार्ले वगैरह की खेती की गई, राइट। तो यहाँ पे क्या आएगा, yearly agriculture. Indus and tributaries, Indus का नाम देखते ही हमारे शहर में सबसे पुराने शहर मोहनजोदड़ो वगैरह का नाम आना चाहिए। और इंडस एंड ट्रिब्यूटरीज लगभग 2500 साल पहले हड़प्पा सभ्यता जिसे हम कहते हैं, इंडस वैली सिविलाइजेशन जिसे कहते हैं, वो देखने को मिली, यानी एंशिएंट सिटीज। गंगा वैली में फर्स्ट सिटीज देखने को मिली। तो ये सबने सारा मैच कर दिया। और एक देखिए यहाँ पे सेकंड क्वेश्चन देखिए, मैन्युस्क्रिप्ट और इंस्क्रिप्शन के बीच सवाल, अ, डिफरेंस पूछा जा रहा है, बताइए क्या डिफरेंस है। मैन्युस्क्रिप्ट जो कि हाथ से लिखे जाते हैं पेरिसेबल मटेरियल में, लेकिन इंस्क्रिप्शन जो होते हैं वो पत्थरों में लिखे जाते थे, राइट। तो अशोकन इंस्क्रिप्शन के लिए फेमस है। और मैन्युस्क्रिप्ट जो हो गई वो आपकी अर्थशास्त्र और जो काफ़ी पुरानी बुक्स हैं वो मैन्युस्क्रिप्ट में लिखी जाती थी। कीवर्ड देख लेते हैं, कीवर्ड हम लोग जरूर देखेंगे क्योंकि कीवर्ड से सिविल सर्विसेज में डायरेक्टली क्वेश्चन आते हैं और एनडीए सीडीएस में भी काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं। ट्रेवलिंग का मतलब होता है यात्रा करना, सबको पता है। मैन्युस्क्रिप्ट हमें पता है हाथ से लिखी चीज़ें, और इंस्क्रिप्शन का मतलब हमने देखा। आर्कियोलॉजी अभी हमने देखा कि आर्कियोलॉजी का मतलब होता है एंशिएंट फाइंडिंग्स को पढ़ना, और हिस्टोरियन का मतलब इतिहासकार जो हिस्ट्री को बताता है। सोर्स का मतलब स्रोत की कोई चीज़ आई कहाँ से, और डिसाइफरमेंट का मतलब होता है किसी चीज़ को डिकोड करना, पढ़ना। भाई बेसिक लेक्चर है, आपको काफ़ी मज़ा और इजी लग रहा होगा, बट जैसे जैसे चीज़ें आगे बढ़ेंगी वैसे वैसे फैक्ट्स की भी बॉम्बार्डमेंट होती जाएंगी, ठीक है। तो बस आपको स्ट्रेस बिल्कुल भी नहीं लेना कि ये चीज़ याद रखनी, यानी बस आप कहानी के जैसा सुनते जाइए। I am sure, और मैं आपको दिखा भी दूंगा कि PYQs के आपसे कैसे धड़ाधड़ सॉल्व होंगे यहाँ पे। अब थोड़ा सा टाइमलाइन की बात कर लेते हैं। देखिए हमने अभी बात की बीसीई की, तो 8000 साल पहले लगभग हमें एग्रीकल्चर की शुरुआत देखने को मिलने लगती है, ठीक है। ये डेट्स आपको याद नहीं रखनी, बस आपको समझना है कि यार काफ़ी पहले यानी 8000 साल पहले ही एग्रीकल्चर की बिगिनिंग देखने को मिलने लगी। 5000 साल पहले में एंशिएंट सिटीज़, और आप जब पढ़ेंगे लगेगा नहीं आपको हड़प्पन सिविलाइजेशन और इंडस वैली सिविलाइजेशन को पढ़ते टाइम कि यार 5000 साल पहले लोग इतने ज़्यादा विकसित हैं, ड्रेनेज सिस्टम के ऊपर बात कर रहे थे, साफ सफाई के ऊपर बात कर रहे थे, सिटीज़ फ्लरिश कर रही थी, वो ट्रेड में इतने आगे थे, किस तरह के बट्टे और मेजर्स यूज करते थे। तो ये चीज़ें बहुत इंटरेस्टिंग आपको लगेंगी। और इसके बाद अभी ऑफकोर्स पच्चीस सौ साल पहले मगध किंगडम हमें देखने को मिलता है महाजनपद में, जो कि एक काफ़ी पावरफुल किंगडम था, और प्रेजेंट अभी टू थाउजेंड एडी के बाद का हम लोग देख ही रहे हैं।
सो, इसमें बारह चैप्टर हैं दो दो चैप्टर करके पढ़ेंगे छः वीडियोज़ में से ख़त्म कर लेंगे। राइट और उसके बाद फिर सेवन्थ क्लास का स्टार्ट करेंगे और पीवाईक्यूज ऑफ कोर्स करेंगे। सबसे ज़्यादा मेरा फोकस होगा यहाँ पे पीवाईक्यूज में, ताकि आपको आइडिया लग सके कि वाकई NCERTs कितने काम किए हैं और कितना हम लोगों को फ़ायदा हो रहा है। तो ये फर्स्ट चैप्टर कंप्लीट होता है ना, सेकंड चैप्टर पर अब हम लोग आते हैं। सो सेकेंड चैप्टर है हमारा on the trail of the earliest people. ठीक है, तो सबसे प्राचीन जो लोग हैं उनके पदचिन्हों में चल के हम लोग उनके जीवन तक पहुंचेंगे और समझेंगे कि वो किस तरह का जीवन जी रहे थे। देखिए, तुषार ट्रेन यात्रा कर रहा है और उनके अंकल उनसे कहते हैं कि क्या आपको पता है कि ये जो ट्रेन से वो डेढ़ सौ साल पहले बनाए गए। अब ये काफ़ी आश्चर्यचकित हो जाता है कि काफ़ी पहले यानी डेढ़ सौ साल पहले लोग किस तरह का जीवन जीते होंगे और किस तरह से कितनी विकसित चीज़ें होंगी जो ट्रेन वगैरह वहाँ पर बना बनाए जा रहे थे। तो अभी हम लोग ऑफकोर्स इन चीज़ों को पढ़ते ही हैं हिस्ट्री में, डलहौजी ने किस तरह से स्टार्ट किए और फिर क्या क्या रीजंस थे, वो चीज़ें भी हम लोग देखेंगे। ईयरलीएस्ट पीपल की बात करते हैं, why were they on the move, यानी ईयरलीएस्ट पीपल के बारे में ये कहा जाता है, यानी जो हंटर गैदरर्स हैं, जो हंटर गैदरर्स हैं, जो फूड को कलेक्ट करते हैं, जो हंटिंग करते हैं टू मिलियंस ईयर्स अगो, वो मूव क्यों करते थे एक जगह से दूसरे जगह पर, ये हम लोग समझेंगे। सो यहाँ पे चार रीजन की मुख्यतः बात की जाती है। ये चीज़ें आपसे कोई पूछेंगे नहीं, यह चीज़ें आपके अंडरस्टैंडिंग के लिए होती हैं। अगर आपको हिस्ट्री अंडरस्ट देखिए बहुत लोग कहते हैं हिस्ट्री रोट लर्निंग का सब्जेक्ट है, लेकिन मैं इस बात से आ, मैं इसे कंप्लीटली इससे एग्री नहीं हूँ। इसके पीछे का रीज़न ये है कि अगर आप हिस्ट्री में कंसेप्ट को डिटेल, जैसे अगर कोई इवेंट है उस पीछे उस इवेंट के, जैसे मान लीजिए गांधी जी ने नमक सत्याग्रह शुरू किया, तो अगर आपको उसके पीछे की इवेंट पता है कि ये आखिर क्यों शुरू किया गया, क्या क्या सर्कमस्टेंसेज बनी, किस तरह से नमक कानून को तोड़ा गया, तो इन चीज़ों को अगर आप अच्छे से समझेंगे तो मैं आपको बैट मैं आपको ये तक बता रहा हूँ कि आपको ये डेट तक याद नहीं करनी पड़ेगी कि 1930 में हुआ या 1940 में हुआ, ये आपको खुद ही चीज़ें याद होती चलेंगी। तो देखिए, सबसे पहले रीज़न के बारे में ये बताया जा रहा है कि अगर कोई भी लोग, कोई भी सभ्यता काफ़ी लंबे समय तक एक ही जगह पर रहेगी तो वहाँ पर सारे रिसोर्सेज ख़त्म होना शुरू हो जाएंगे। जैसे सारे फूड्स ख़त्म हो जाएंगे, अब एडिबल प्लांट्स जो होते हैं वो ख़त्म हो जाएंगे ऑफकोर्स, ठीक है। तो ये रीज़न रहा होगा मूव करने का दूसरे जगहों में। दूसरा रीज़न तो ये रहा होगा कि animal move from place to place either in search of a smaller prey और in the case of deer and wild cattle in search of grass and leaves. यानी यहाँ एनिमल की भी मूवमेंट देखने को मिलती है। जब एनिमल मूव करेंगे तो हंटर्स को भी मूव करना पड़ेगा, क्योंकि ऑफकोर्स जानवरों पे वो निर्भर है तो हंटिंग भी करनी पड़ेगी, इसलिए जिधर एनिमल मूव करेंगे जनरली वहाँ पे लोग मूव करते थे। ये काफ़ी टाइम पहले की बात हो रही है। तीसरा देखिए, plant and trees bear fruit in different season. हमें ये पता है कहीं कुछ सीजन में कोई चीज़ लगी हुई है, कहीं दूसरे सीजन में कोई दूसरी फल लगी हुई है, तो इन सीजनल मूवमेंट्स के कारण भी लोग मूव करते थे, क्योंकि जहाँ जब गर्मी का सीजन आया तो जहाँ आम के पेड़ लगे हुए वहाँ पहुँच गए। ये मैं आपको एग्जाम्पल दे रहा हूँ। जब ठंडी का सीजन आया तो ठंडी वाली फसलों की जगह में पहुंच गए।
और चौथा तो ये है कि people, plant and animal need water, right. और वाटर कहाँ पे पाए जाते हैं? लेक्स में, स्ट्रीम में, रिवर में। While many river and lakes are perennial, ये चीज़ भी हमें पता है कि ज़्यादातर जो रिवर्स हैं वो पेरेनियल है, यानी सालों भर पानी देखने को मिलता है, लेकिन कुछ ऐसे रिवर्स होते हैं जो सीजनल है। अब चलिए बताइए, हिमालयन रिवर पेरेनियल है या सीजनल? पेरेनियल है या सीजनल? पेरेनियल, सदाबहार, सालों भर पानी रहती है। साउथ इंडिया की जनरली जो रिवर्स है वो क्या है? सीजनल है। आप एक ऐसे रिवर का नाम बताइए साउथ इंडिया की, पेनिनसुलर इंडिया की, जो, जो क्या हो यहाँ पे पेरेनियल हो। कमेंट बॉक्स में आप लिखिए साउथ इंडिया के एक पेरेनियल रिवर का नाम जिसमें सालों भर पानी रहता है। तो हो सकता है कि ये भी सीजन, ये भी रीजन रहा हो कि जब ड्राई सीजन आ जाते हैं तो वो एक जगह से दूसरे जगह मूव कर जाते हो पानी की तलाश में। तो ये चार रीजन मुख्यतः दिए गए हैं। एक दो बातें यहाँ पे मैं आपको इंपॉर्टेंट बता दूं, जैसे सबसे पहली बात तो ये कि ये चीज़ें आपको याद नहीं रखनी, समझ के चलनी। अगर आप खुद ही समझेंगे कि क्या-क्या रीजंस होंगे जो एक, एक जो इंसान है वो दूसरे जगह पे मूव करेगा, खास करके उस टाइम पे, उस टाइम की सिचुएशन अगर आप समझ के चलेंगे तो ये चीज़ें काफ़ी इंटरेस्टिंग आपको लगने लगेंगी। सो अब हम लोग स्टोन एज में पहुंच चुके हैं। ब्रीफ में समझते हैं स्टोन एज को। देखिए चार टाइप के यहाँ पे पत्थर दिए गए, A B C D and E, ठीक है। और यहाँ पे बताया जा रहा है ये सबसे पहला स्टोन रहा होगा ए वाला। दूसरा कहा जा रहा है काफ़ी हज़ार साल पहले इस तरह से स्टोन्स इवोल्व हो गए, उसके बाद जो हथियार हैं वो इस तरह के बनने लगे, और लास्ट में डी में आप देख सकते हैं थोड़े नुकीले और छोटे टाइप के हथियार बनने लगे। तो इसके पीछे का क्या रीज़न रहा होगा? और ई तो नेचुरल पेबल्स है, ये इसका कोई इस्तेमाल नहीं किया जा रहा, ये कोई हथियार नहीं। तो इसके पीछे के क्या रीज़न रहे होंगे कि इस तरह का इवोल्यूशन देखने को मिला? ऑफकोर्स हम लोग समझ सकते हैं इन रीजंस को, क्योंकि देखिए स्टार्टिंग में उनके पास कोई इसे धार करने की ये चीज़ें नहीं मौजूद होंगी, तो दूसरे तरीके से हथियार किया जाता होगा। लेकिन जैसे जैसे जब चीज़ें इवॉल्व करने लगी काफ़ी सालों के बाद, तो वो भी समझ गए कि नुकीले हथियार से हंटिंग करना ईजी है। तो ये सब रीजंस रही होंगी। अब यहाँ से सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ हमारी शुरू होती है, आर्कियोलॉजिकल साइट्स। किसी भी एग्जाम का पेपर उठा के देख लें, भीमबेटका, इनाम गांव, इन चीज़ों से सवाल आते ही हैं। तो देखिए यहाँ पे जो रेड ट्रायंगल वाले हैं वो पेलियोलिथिक साइट है, और रेक्टेंगल वाले, स्क्वायर वाले नियोलिथिक साइट, और सर्कल वाले मेगालिथिक साइट। तो पेलियोलिथिक क्या है अभी हम लोग समझेंगे, हालांकि मैं आपको ब्रीफ में बता दूं। पेलियो का मतलब होता है जो सबसे ओल्ड वाली साइट, लिथ का मतलब होता है पत्थर। तो सबसे प्राचीन, आप कह लें कि जब उस टाइम पे जो स्टोन एज की शुरुआत हुई वो पेलियोलिथिक कहलाती है, और फिर मीजोलिथिक आया, और सबसे बाद में आएगा नियोलिथिक, क्योंकि नियो का मतलब न्यू होता है, राइट। तो इस तरह से चीज़ें इवॉल्व हुई। तो यहाँ पे हम लोग मैप पर आएंगे दोबारा Previous Year Question के साथ, अभी आगे देखते हैं। सो ये देखिए रॉक शेल्टर की इमेज दी गई है, और यहाँ पे भीमबेटका रॉक शेल्टर के बारे में बताया गया है। तो भीमबेटका जो कि आज के डेट में मध्य प्रदेश में है, वो हैबिटेशन साइट वहाँ पे देखने को मिलती है। इसी तरह से रॉक कट नेचुरल केव्स देखने को मिलती है। अब ये जो नेचुरल केव्स हैं, जो रॉक शेल्टर है, इसका इस्तेमाल क्यों किया जाता होगा? ऑफकोर्स जो जानवर है, बारिश है, इन चीज़ों से बचने के लिए रॉक रॉक केव्स का, रॉक शेल्टर का इस्तेमाल किया जाता होगा, और ये आप कह सकते हैं एक नेचुरल शेल्टर प्रदान करती है लोगों को, राइट। यही रीज़न रहा होगा।
अब नाव आइए हम लोग आ चुके हैं अब हम लोग पेलियोलिथिक एज में, और यहाँ पे हमें बनाना है पत्थर ताकि हम लोग हंटिंग कर सके और अपना जीवन जी सकें, राइट। तो कैसे बनाएंगे हम लोग हथियार? सबसे पहला तरीका तो ये होगा, एक पत्थर लेंगे और दूसरे पत्थर से यहाँ पे, क्योंकि आपके पास, आपको ये नहीं सोचना है कि अब मैं यहाँ पे कुल्हाड़ी ले आऊँ और बाकी धारदार चीज़ें ले आऊँ, वो चीज़ें कुछ भी नहीं है आपके पास, आपके हाथ में सिर्फ पत्थर है और आपको इसी से दूसरे पत्थर को धार देना है। तो ऑफकोर्स आप पत्थर से यहाँ पे इसकी पिटाई करके इसे अलग अलग करेंगे और धार बनाएंगे, तो ये पहला तरीका होगा। दूसरा, प्रेशर फ्लेकिंग की बात की जा रही है, यहाँ पे कोर को एक फर्म सरफेस में रख दिया जाएगा। हेमर स्टोन, हेमर स्टोन देखिए ये वो नॉर्मल वाला हेमर नहीं है, स्टोन का ही हेमर बनाया गया, उसे पीस ऑफ बोन में रखा जाएगा और इस तरह से वहाँ पे पिटाई की जाएगी और पत्थरों को धार दिया जाएगा, राइट। ये हमें स्टोन टूल्स यहाँ पे बनाना है। अगला देखिए फायर की बात की जा रही है। तो अभी जैसे हमने बात की कि ऑफ कोर्स जब सबसे जो स्टार्टिंग वाला फेज होगा पेलियोलिथिक फेज, जब, जब यहाँ पे इंसान जो है हंटिंग पर पूरे तरीके से डिपेंड होगा, पत्थर से पत्थर रगड़ करके आग निकाला जाता होगा, तो बताया जा रहा है कि जो कुरनूल केव्स हैं, कुरनूल अभी हम लोग मैप में लोकेट करेंगे, वहाँ पे कहा जा रहा है कि कुछ राख के निशान मिलते हैं और ये राख बताए जाते हैं काफ़ी पहले हैं। तो ये हमें आइडिया देता है कि हाँ उन लोगों को फायर का भी अंदाज़ा होगा, फायर की भी नॉलेज होगी। उसके बाद देखिए बारह हज़ार सालों के बाद क्या देखने को मिला कि क्लाइमेट में काफ़ी तेज़ी से चेंजेस देखने को मिले, क्योंकि पहले माना जाता था कि जो क्लाइमेट है वो काफ़ी ज़्यादा कोल्ड थी, बट धीरे धीरे वार्म कंडीशन डेवलप होना शुरू हो गई और इसके कारण ग्रासलैंड भी डेवलप होना शुरू हो गई। ग्रासलैंड के कारण बाकी हमें यहाँ पे डियर, एंटेलोप, गोट, सीप ये सब भी सर्वाइव करने लगे, क्योंकि ग्रासलैंड ज़्यादा से ज़्यादा होगी तो इन जानवरों को भी, अ, सर्वाइव करने में मदद मिलेगी। उसके बाद those who hunt, hunted these animal now followed them. अब अगेन वही बात, जब यहाँ पे जानवर आना शुरू हो गए तो जो हंटर होंगे वो इन्हें फॉलो करते गए और फॉलो करते गए तो फिर धीरे धीरे इनकी सभ्यता बनने लगी। तो ये जब ग्रासलैंड इवॉल्व होने लगे तो इनमें से कुछ ऐसे ग्रासलैंड भी हुए डेफिनेटली जिनमें आ, इन्होंने देखा, जो हंटर्स गैदरर्स हैं, इन्होंने देखा कि जो बार्ले और राइस है, वीट है, इस तरह की खाने वाली जो एडिबल फसलें हैं, एडिबल क्रॉप्स हैं, वो भी यहाँ पे ग्रो करने लगी। तो अब इन, अब ये इन ग्रेन्स को ग्रो, इन ग्रेन्स को कलेक्ट करते होंगे और ऑफकोर्स अब उन्हें आग की तो नॉलेज हो ही गई है, तो वो राइपन करके पका लेते होंगे उन फसलों को और यहाँ पे खाते होंगे, ठीक है। तो इस तरह से हम कहते हैं कि हाँ, सबसे पहले देखिए फायर की शुरुआत हुई, फिर उसके पीछे एग्रीकल्चर। तो ये जो वजहें थी कि किन किन वजहों के कारण फायर, एग्रीकल्चर हमें देखने को मिली, इन वजहों को यहाँ पे हम समझ रहे हैं, जो कि बहुत ज़रूरी है इतिहास के संदर्भ में समझना। अब देखिए वही बात यहाँ पे समझाई गई है नेम और डेट में कि जो वर्ड्स हैं पेलियोलिथिक, मीजोलिथिक, ये आए कहाँ से, तो ये मैंने आपको ऑलरेडी समझा दिया। फिर से देखिए, पेलियोलिथिक, मीजोलिथिक और नियोलिथिक। पेलियो का मतलब ओल्ड होता है, तो ओल्ड स्टोन एज ये होगी। ओल्ड स्टोन एज में क्या देखने को मिलेंगे, थोड़े रफ टाइप के पत्थर देखने को मिलेंगे, अब इस तरह की चीजें देखने को मिलेंगी। मीजोलिथिक में देखिए, मीजोलिथिक जब पीरियड आया तो सबसे जो इंपॉर्टेंट बात जो आपको याद रखनी है यहाँ पे कि माइक्रोलिथ्स बनना शुरू हो गए। लिथ का मतलब क्या होता है, पत्थर।
माइक्रो का मतलब क्या होता है सबको पता है, छोटे पत्थर, छोटे। तो यहाँ पे पत्थरों से छोटे-छोटे हथियार बनने शुरू होने लगे और हमने देखा भी कि किस तरह से धीरे-धीरे हथियार का साइज छोटा होता गया ताकि वो ज़्यादा हैंडी हो। ठीक है, आप समझ रहे हैं इन रीजंस को, क्योंकि और बेटर वो इवॉल्व करते जाएंगे, अपने जो बनाने की टेक्निक्स है उनमें और ज़्यादा कुशलता आने लगेगी। तो ये जो माइक्रोलिथ्स है ये आपको किस फेज में देखने को मिलेंगे, याद रखना है ये आपको मीजोलिथ में, M for microlith, M for mesolith, नाम भी मैच कर रहा है। ठीक है, हम लोग पी वाई क्यू करेंगे तो देखेंगे हाँ इस तरह के क्वेश्चन बनते हैं। काफ़ी हज़ार साल बाद, दस हज़ार साल बाद लगभग देखने को मिला नियोलिथिक फेज। ठीक है, मी-, मीजोलिथिक फेज के काफ़ी हज़ार साल बाद। अब नियोलिथिक फेज में, अ, न्यू स्टोन एज की बात की जाएगी, काफ़ी चीज़ें इवॉल्व कर दी जाएंगी, जैसे अब जो हथियार है वो ज़्यादा धारदार देखने को मिलेंगे, जो लोग हैं उन्हें एग्रीकल्चर की नॉलेज हो जाएगी, ये सारी चीज़ें यहाँ पे देखने को मिलेंगी। अब बात करते हैं रॉक पेंटिंग की। देखिए रॉक पेंटिंग बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक है, बहुत सारे क्वेश्चंस आते हैं। यहाँ पे डिटेल में नहीं बात की गई है, बट मैं ऑफकोर्स तो डिटेल में कवर करूंगा ही, क्योंकि मुझे Previous Year Question करा के ये आपको आइडिया भी तो लगे कि वाकई यहाँ से क्या-क्या सवाल बनते हैं। तो देखिए रॉक कट ये बताता है कि इतने सालों पहले, हजारों साल लगभग पहले आपको देखने को मिलेगा कि ये लोग कला में भी आप कह सकते हैं कि निपुण थे उस टाइम पे, उस टाइम के पर्सपेक्टिव से अगर आप देखें तो। तो रॉक शेल्टर में पेंटिंग देखने को मिलती है और देख सकते हैं आप किस तरह से मतलब दिखाया जा रहा है कि एक पर्सन किसी जानवर को दौड़ा रहा है, तो इस तरह की हंटिंग सीन्स देखने को मिलती है, जो कि काफ़ी आपको, अ, यूनिक लगेगा देखने में। तो यहाँ पे अगर हम लोग केव्स की बात करें तो पेंटिंग्स देखने को मिलते हैं वॉल्स में। तो ये आप अपने आप में एक आश्चर्य वाली बात है, इतने हज़ारों साल पहले भी उन्हें ज़रूर इसका आभास हो गया होगा, मे भी रीज़न रहा हो कि वो इस तरह से अगर सोचे कि अगर मैं यहाँ पे पेंटिंग करूँ तो काफ़ी हज़ारों साल बाद जब लोग आएंगे तो समझेंगे कि, कि, अ, किन किन सर्कमस्टेंसेज में हम लोग रहते थे। और अच्छा, पेंटिंग में क्या दिखाया जाता था, जनरली अपने लाइफ स्टाइल को वो दिखाते थे कि किस तरह से, अ, जानवर को दौड़ा रहे हैं, जानवर कभी उन्हें दौड़ा रहा है, फायर में आग लग गई है, कौन कौन से वो ग्रेन यूज कर रहे हैं, ठीक है, किस तरह से डांसिंग एक्टिविटीज़ कर रहे हैं, ये चीज़ें दिखाई जाती थी। और this painting देखिए आप देख भी सकते हैं, वाइल्ड एनिमल को ही दिखाएंगे और कितनी एक्यूरेसी के साथ मतलब दिखाया जा रहा है। तो ये चीज़ अपने आप में एक आप कह सकते हैं चौंकाने वाली बात है। हाँ, एक बात और कि इन पेंटिंग से ये नहीं पता चलता कि मेन कौन से टास्क करते होंगे और वुमेन कौन सी टास्क करती होंगी, मतलब इस तरह से पेंटिंग को बनाया जाता है कि पता ही नहीं चलता। और मे भी इसके पीछे रीज़न रहा हो कि हो सकता है कि सारे काम यहाँ पे मिलके किए जाते हो, मेन भी हंटिंग करते हो, वुमेन भी हंटिंग करती हो, इन चीज़ों के बारे में हमें क्लैरिटी नहीं मिलती। और देखिए भाई, हमारे बहुत पहले से साथी रह चुके हैं ऑस्ट्रिचेज। ऑस्ट्रिचेज आपको पेलियोलिथिक पीरियड से ही देखने को मिलेंगे, जो कि काफ़ी पहले का पीरियड है। आप देखें अगर तो ओल्ड स्टोन एज से ही ऑस्ट्रिचेज देखने को मिल रहे हैं, लार्ज क्वांटिटी ऑफ ऑस्ट्रिच के एग सेल्स देखने को मिले। अच्छा, आपके मन में एक सवाल और आता होगा, ऑफकोर्स उस सवाल को भी हम लोग डिटेल में टैकल करेंगे, और ये है कि इतने हज़ार साल पहले, पाँच हज़ार नहीं, दस हज़ार नहीं, बीस बीस हज़ार साल पहले की यहाँ पे बात की जा रही है, तो इन चीज़ों को आइडेंटिफाई कैसे करते होंगे? हो सकता है कि ये जो ऑस्ट्रिच एग सेल्स मिले हों ये दो साल ही पुराना हो, तो इसके लिए हम लोग के पास मेथड है। ऑफकोर्स यहाँ पे कोई हवा हवाई बातें नहीं हो रही कि बस हमें लग रहा है तो ये होगा। यहाँ पे कार्बन डेटिंग मेथड का यूज़ करते हैं। ये पूरा मेथड मैं आपको समझाऊंगा कि आखिर इसमें कैसे हम लोग एग्जैक्ट, एग्जैक्ट नहीं तो अप्रोक्स डेट का तो पता कर ही लेते हैं कि ये किस टाइम की बात होगी। Carbon dating method C four मेथड के बारे में भी हम लोग देखेंगे, उसी मेथड का प्रयोग किया जाता है। अच्छा, हुंसगी को समझते हैं। सबसे पहले मैं कुरनूल केव्स को आपको दिखा देता हूँ, अदरवाइज फिर आपको लगेगा मैंने मैप ही नहीं दिखा। तो ये देखिए कुरनूल यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है, कुरनूल केव्स, और हुंसगी भी यहाँ पे अगर आप देखें तो कर्नाटक में हुंसगी है, राइट, कृष्णा रिवर के तट पर है। देखिए एक बात मैं आपको और यहाँ पे समझा दूँ कि ज़्यादातर जो आप चीज़ें पढ़ेंगे, जो सभ्यताएं पढ़ेंगे, वो आपको रिवर वैलीज में देखने को मिलेंगी, रिवर वैलीज में, नदी घाटियों में, नदी के तटों में। अच्छा, ऐसा क्यों होगा? ऑफ कोर्स बहुत सारे रीज़न होंगे, बट एक रीज़न तो जो सबसे खास हमें समझ में आता है वो वाटर सप्लाई का, क्योंकि ऑफ कोर्स पानी सबसे ज़रूरी है जीवन के, आप किसी भी फेज़ में हो तो यहाँ पे पानी की सप्लाई देखने को मिलेगी और इस वजह से रिवर वैलीज में रहना प्रीफर करते होंगे लोग। तो हुंसगी के बारे में ये बताया जा रहा है कि यहाँ पे बहुत तरह की एक्टिविटीज़ देखने को मिलती हैं, अलग-अलग तरह के टूल्स देखने को मिलते हैं। तो मे बी रीज़न ये रहा हो कि उस जगह पे लाइमस्टोन वगैरह लोकली अवेलेबल होते हैं। लाइमस्टोन आप समझते हैं ना, चूना पत्थर वगैरह, तो इन चीज़ों का इस्तेमाल करके टूल्स वगैरह बनाया जाता हो, तो ये चीज़ें हमें हुंसगी में भी देखने को मिलती हैं। तो यहाँ पे देखिए एक बॉक्स में दिया गया है आ, फ्रांस के बारे में। ये फ्रांस के किसी जगह की पेंटिंग है और थोड़ा अगर हम लोग ध्यान से देखें तो कुछ समझ में नहीं आ रहा, कुछ अजीब तरह की आकृति दिख रही है, जानवरों की ही होगी ऑफकोर्स। तो यहाँ पे देखिए बताया जा रहा है कि फ्रांस के बारे में वो कहा जा रहा है कि काफ़ी हज़ारों साल पहले से ढूंढा गया और बताया जा रहा है कि ये बीस हज़ार साल पहले से की भी पेंटिंग है, ठीक है, बीस हज़ार साल पहले के भी। और यहाँ पे कुछ अजीब तरह के जानवर, वाइल्ड हॉर्स, क्या क्या पता नहीं, ओरोक्स, एक wild form of older wild form है कैटल की, बाइसन, राइनोसोरस, ये सब जानवर देखने को मिल रहे हैं। और बताया जा रहा है ओकरे, और अभी देखिए हम लोग ओक, ओकरे पेंटिंग के भी बारे में पढ़ेंगे कि किस तरह से मिट्टी को गीला कर दिया जाता था और उस पर पेंटिंग बनाई जाती थी। इस तरह की बहुत सारी हम लोग यूनिक बातें यहाँ पे समझेंगे। अब यहाँ पे देखिए इमेजिन करना है आपको कि आप बारह हज़ार साल पहले रॉक्स में रहते हैं। वो नहीं कहते कि यार इंसान पहले रॉक्स में ही अच्छे थे, पता नहीं क्यों ये सभ्यताएँ करते गए, उस टाइम पे ना पढ़ाई का झंझट, चुपचाप खाना पीना खाते और मर जाते, है ना, ऐसा कहा जाता है। तो ऑफ कोर्स यहाँ पे सभ्यताएँ भी ज़रूरी थी। तो ये अगर आप देखें रॉक शेल्टर के बारे में, मान लीजिए आप बारह हज़ार साल पहले रह रहे हैं और आपके अंकल यहाँ पे पेंटिंग कर रहे हैं केव में, तो आप क्या लाइन्स वगैरह ड्रॉ करेंगे और किन किन कलर्स को मिक्स करेंगे, ये चीज़ें आपको यहाँ पे बता सोचनी है, ठीक है, ये आप खुद सोचिए। अच्छा, हंटर गैदरर्स के बारे में हमने समझा कि जो फूड हंटिंग करते हैं और गैदरिंग करते हैं वो हंटर गैदरर कहलाता है। साइट का मतलब स्थल होता है, जगह होता है, और हैबिटेशन का मतलब भी हमें पता है, आवास। फैक्ट्री का मतलब सबको पता है। अच्छा, पेलियोलिथिक की बात हमने की जो सबसे ओल्ड स्टोन एज कहलाएगी, मीजोलिथिक का मिडिल स्टोन एज, और माइक्रोलिथ्स के बारे में हमने समझा जो छोटे छोटे पत्थर होते हैं, जो छोटे छोटे पत्थर के टूल्स होते हैं वो माइक्रोलिथ्स कहलाते हैं। सो, यहाँ पे हमारे चैप्टर होते हैं ख़त्म। अब हमें दो चैप्टर हमें ख़त्म हो गए हमारे इस वीडियो में, और अच्छा रहेगा कि दो दो चैप्टर ही हम लोग लेकर के चलें, क्योंकि अभी हम लोग सेवेंथ एट्थ बारी बारी से सारी NCERTs करेंगे, उसके बाद इंपॉर्टेंट बुक्स को कवर करेंगे। तो मैं आपसे ये आपको कमेंट बॉक्स में लिखना है कि जो PYQs हैं वो मैं चैप्टर के एंड में ही करूं, यानी इसके जो सब्सिक्वेंट वीडियो आएगी वहां पे PYQs करवा दूं इन दो चैप्टर्स के, या फिर ऐसा रहेगा कि पूरी बुक को ही खत्म कर लूं उसके बाद सारे PYQs को दो तीन वीडियो लेक्चर्स में खत्म किए जाए। देखिए सेकंड वाले में फायदा ये होगा ना, सेकंड वाले तरीके में कि आप मान लीजिए फर्स्ट चैप्टर आपने काफ़ी पहले पढ़ा, एक वीक हो गया, पंद्रह दिन हो गया, तो धीरे धीरे चीज़ें कुछ चीज़ें स्लिप करने लगती है, तो उस टाइम पे क्या होगा, रिवीजन भी होती जाएगी। ऑफकोर्स ये तो अभी बहुत ईजी आपको लगा होगा, बट जैसे जैसे क्लासेस आगे बढ़ेंगी तो काफ़ी सारे फैक्ट भी बढ़ते जाएंगे। तो I think second वाला बेटर रहेगा। आप अपना विचार जरूर कमेंट बॉक्स में लिखिए। रिवीजन पे सबसे ज़्यादा फोकस रहेगा हमारा, क्योंकि देखिए सवाल बनेंगे तो फिर अगर आपको अगर आपने रिवाइज किया होगा तो ही आपसे अच्छे से सॉल्व होंगे। और Previous Year Question तो जरूर करेंगे ताकि हमें उपयोगिता पता चल सके हमारी तैयारी का। और आ, अगर आप बाकी सब्जेक्ट के भी वीडियो सीरीज अगर आप चाहते हैं इन फॉर्मेट में हो तो आप कमेंट बॉक्स में वो भी लिख सकते हैं। और आपका बहुमूल्य समय देने के लिए बहुत धन्यवाद।